आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही खस्ता यहाँ पे पूरी। तो ये देखिए इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं। इसके आगे आप समोसा,कचौड़ी, पूड़ी सब भूल जाएंगे, क्योंकि ये ऐसा नाश्ता है। ये देखिए इसका आवाज़ सुनिए आप, कितनी खस्ता बनके तैयार हुई हैं। तो ये बहुत ही टेस्टी लगती हैं और इसे आप बना के ना स्टोर करके भी रख सकते हैं, ख़राब नहीं होंगे ये। ये देखिए कितने ये खस्ता दिख रहे हैं। मैं तोड़ के भी दिखाती हूँ, इसकी आवाज़ सुनिए आप। ये देखिए कितने एक करारे बन के तैयार हुए हैं और अंदर से देखिए कितने बढ़िया ये दिख रहे हैं। बहुत ही इजी रेसिपी है और जब भी कुछ आपका चटपटा खाने को मन हो रहा हो तब बना सकते हैं। सबसे पहले मसाला तैयार करेंगे। एक प्याज लिया है मैंने यहाँ पे, तो वो यहाँ मैंने स्लाइस करके लिए हुए हैं। इसके साथ ही अदरक है एक इंच, वो डाल देते हैं और सात से आठ यहाँ पे लहसुन लिया हुआ है मैंने, वो डाल देते हैं। इसके साथ यहाँ पे दो हरी मिर्च डाल रही हूँ मैं। मिर्ची आप कम खाना पसंद करते हैं तो एक डाल सकते हैं। दो यहाँ पे मैंने कच्चे आलू लिए हुए हैं, मीडियम साइज़ के आलू हैं। यहाँ पे अब मैं इसको कट करके डाल दूँगी। तो देखिए इस तरह से रफली मैंने चॉप कर दिया है, वो डाल के इसका हम एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। अभी देखिए पेस्ट यहाँ पे तैयार हो चुका है और इसको मैं एक बाउल में निकाल लेती हूँ। यहाँ पे सारा पेस्ट निकाल लेते हैं। इसमें मिलाते हैं कुछ मसाले। आधा चम्मच मिला लेंगे हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मिलाएंगे मिर्ची पाउडर और एक चम्मच हम यहाँ पे डाल देंगे कसूरी मेथी का। बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा इससे हमारी पूरी में। अब यहाँ पे डाल रही हूँ मैं एक चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच यहाँ पे डाल दूँगी मैं अजवाइन का। तो यहाँ पे मैं इसको डाल रही हूँ थोड़ा सा क्रश करके, तो यहाँ पे अच्छे से इसको क्रश कर लें, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा उभर के आता है। इसके साथ डाल रही हूँ मैं एक चम्मच डाल रही हूँ नाइजेला सीड्स, दो चम्मच यहाँ पे डालेंगे हम सेसमी सीड्स यानी सफ़ेद तिल। इसके साथ नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार और एक बड़ा चम्मच यहाँ पे मैं डाल दूँगी तेल का। अब यहाँ पे इसको ना अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे मिक्स कर लेते हैं सारे मसाले को। आप चाहें तो इसमें बारीक कटा हरा धनिया भी डाल सकते हैं। अब यहाँ पे इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और अब देखिए ये मिक्स हो चुका है। अब यहाँ पे मैं मिलाने वाली हूँ इसके अंदर सूजी। तो यहाँ पे मैं आधा कप ना बारीक वाली सूजी ले रही हूँ। इस तरह से बारीक वाली सूजी आप ले लीजिए। सूजी नहीं है तो यहाँ पे आप चावल का आटा भी मिला सकते हैं। तो आधा कप आप चावल का आटा मिला लीजिए। अब यहाँ पे मैंने डेढ़ कप लिया है मैदा, तो मैदा इसमें डाल देते हैं। आप गेहूं के आटे से भी इसको बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने मैदा डाल दिया है और इसमें हम पानी का यूज़ नहीं करेंगे बिल्कुल भी। तो यहाँ पे ये इसी मॉइस्चर जो इसका जो हमने मसाला पीसा है ना, इसका मॉइस्चर अच्छा खासा है, इसी में ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा, आटा गूंद के तैयार हो जाएगा। और इसको ना हमें सख्त लगा के तैयार करना है, आटे को एकदम टाइट डो लगा के तैयार करना है। तो यहाँ पे डो को तैयार कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे मैंने एकदम टाइट डो लगा के तैयार किया है। इसको अच्छे से मसल रही हूँ मैं और ये देखिए अच्छे से यहाँ पे डो तैयार हो चुका है।
अब करना क्या है, यहाँ पे ना मैं इसको रेस्ट पे छोड़ दूँगी 20 मिनट के लिए। अब 20 मिनट के बाद देखिए ये अच्छे से रेस्ट हो चुका है और आटा भी जो है थोड़ा सा सॉफ्ट हो चुका है। थोड़ा सा एक बार इसको और मसल लेते हैं हम यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा इसको मसल लेती हूँ मैं और अब इसको हम यहाँ पे बनाना शुरू करेंगे। तो यहाँ पहले मैंने इसको अच्छे से देखिए मसल लिया है और एक बड़ी सी लोई मैं तोड़ रही हूँ। यहाँ पे एक बड़ी सी लोई तोड़ लेते हैं और यहाँ पे इसकी एक लोई तैयार कर लेते हैं। ये देखिए बहुत ही बढ़िया नाश्ता बनके तैयार होता है। चाय के साथ इसे खाइए, चाहे सॉस या चटनी के साथ, बहुत बढ़िया लगता है। इवन आलू की जो सब्जी होती है ना तरी तरी वाली, उसके साथ भी ये बहुत बढ़िया लगते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने लोई तैयार कर ली है। तो चलिए यहाँ पे इसको बेलना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे बेल लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए इसको बेलने के लिए मैं इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा जो है मैदा लगा दूँगी ताकि अच्छे से बेल जाए, चिपके नहीं ये। तो थोड़ा सा ही लगाना है, बहुत ज़्यादा मत भर के लगाइएगा, नहीं तो तेल में जब हम ये जब हम तलेंगे ना इसको तो फिर जो तेल है ना वो ख़राब हो जाएगा। तो इसको अब यहाँ पे हम बेल लेते हैं। बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है इसको, मैं अभी आपको इसकी थिकनेस दिखा दूँगी, उस तरीके से आपको यहाँ पे बेलना है। तो यहाँ पे पहले मैं इसको एक बड़ा सा बेल के तैयार कर लेती हूँ। ये देखिए इससे क्या होगा ना, बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाएंगे हमारे एक बार में ही बहुत सारे, और ज़्यादा बार बार बेलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब देखिए यहाँ पे इसकी थिकनेस, यहाँ पे इस तरीके से हमें थिकनेस रखनी है। तो बस अब यहाँ पे मैंने ग्लास ले लिया है और ग्लास से मैं यहाँ पे इसको देखिए गोल गोल कट कर ले रही हूँ। यहाँ पे आप कोई भी कुकी कटर से इसको कट कर सकते हैं। अगर आप इसको डिज़ाइन देना चाहते हैं तो आप इसको डिज़ाइन में भी कट कर सकते हैं। बहुत सारे डिज़ाइंस आते हैं, स्टार में, सर्कल में, बहुत सारे डिज़ाइन आपको मिल जाएंगे मार्केट में अगर आप लेना चाहेंगे मोल्ड तो। अब यहाँ पे देखिए इसको मैं दोबारा थोड़ा सा अच्छे से इसको कट कर रही हूँ। यहाँ पे एक्स्ट्रा आटे को जो है ना वो हमें हटा देना है यहाँ से। तो बस यहाँ पे देखिए हमारी ये गोल गोल पूरियाँ बनके तैयार है। आप चाहे तो इसको छोटी छोटी लोई बना के ही पूरी तल कर सक तल सकते हैं। तो यहाँ पे एक बार में क्या होगा ना, अगर बड़ी पूरी बना लेंगे तो एक बार में बहुत सारे कट हो जाएंगे और बहुत सारे बन के तैयार हो जाएंगे। तो इससे क्या होगा, काम ना आसान हो जाएगा और इवन एक साइज़ की जो पूरियाँ है ना वो निकल के आएंगी, बहुत ही खस्ता और बहुत ही बढ़िया। तो यहाँ पे देखिए इसी तरीके से मैं कुछ यहाँ पे बना के तैयार कर ले रही हूँ ताकि ये फटाफट से तल के तैयार हो जाए। तलने के लिए यहाँ पे जो तेल है ना मीडियम हीट होना चाहिए, मीडियम गर्म होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। और यहाँ पे एक साथ में भरिएगा मत बहुत सारी पूरियाँ। तो यहाँ पे बस इसको डालते ही ना मैं बस इसके ऊपर से तेल डालना शुरू कर दे रही हूँ और देखिए कुछ देर में ये ऊपर आ जाएंगी। इस तरीके से इसके ऊपर तेल डालती रहिए, जो सारी जो ये पूरियाँ है ना ये फूल जाएंगी। आप इसको जो है कचौरी भी बोल सकते हैं। तो बस यहाँ पे इसको एक अच्छा सा कलर आने तक हमें इसको फ्राई करना है। तो यहाँ पे देखिए कचौरियाँ फूल गई हैं। कचौरी बोलिए पूरी बोलिए, बहुत ही बढ़िया लगती है खाने में। तो बस यहाँ पे देखिए कितना बढ़िया इसका कलर आ गया है और इसको अब निकाल लेते हैं। बहुत खस्ता बनके तैयार हुए हैं, देखने से ही पता लग रहा है देखिए कि कितनी खस्ता बनी है ये। इसी तरीके से यहाँ पे मैं और भी जो है पूरियाँ तल लेती हूँ। बस यहाँ पे देखिए इसको आलू की तरी वाली चटनी सब्जी के साथ खाइए, चाहे भंडारे वाली जो है कद्दू की सब्जी होती है उसके साथ खाइए, बहुत ही बढ़िया ये लगती हैं। अब देखिए यहाँ पे इसका जो है टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आया है, बहुत खस्ता बन के तैयार हुई है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से बना के रख लीजिए, पूड़ी की जगह, नॉर्मल पूड़ी की जगह इसे बनाइए तो ये खाने में भी टेस्टी लगेंगी और देखने में तो ये सुंदर लगी रही हैं। इसका टेक्सचर देखिए कितना बढ़िया आया है, एक एक जो पूरी हैं बहुत बढ़िया से फुल के तैयार हुई हैं। देखिए कितनी खस्ता और बहुत ही बढ़िया इसका अंदर से जो टेक्सचर है ना बहुत बढ़िया है और कितनी आवाज़ देखिए खस्ता है, सुनने से ही पता चल रहा है कि ये देखिए कितनी खस्ता बन के तैयार हुई है। तो ये देखिए मैं आपको तोड़ के भी दिखा देती हूँ कि ये अंदर से कैसी है। आप चाहें तो इसमें कोई मसाला भी स्टफ़ करके अंदर बना सकते हैं, लेकिन हमने जो इसमें मसाले जो हमने भरे हैं ना, जिसमें हमने आटे में मिक्स करके बनाए हैं, वैसे ही ये बहुत बढ़िया उसका टेस्ट आ रहा है। बस चटनी या कोई भी सब्जी या ऐसे ही चाय के साथ खा लीजिए, बहुत टेस्टी लगते हैं ये। तो चलिए फिर मिलती हूँ आपसे इसी तरीके की वीडियो के लिए, तब तक के लिए टिल then bye.